नमस्कार प्यारे बच्चों बच्चों, आज हम CLASS 8 की HAPPINESS STORY 16 पढ़ने वाले हैं, जिसका शीर्षक है, भाई है बोझ नहीं। दो मित्र कई साल बाद एक दिन अचानक मिले। दोनों ने एक दूसरे का सुख दुख पूछा। पहले मित्र ने बताया कि सब कुछ ठीक चल रहा है। दूसरा मित्र थोड़ा दुखी था। उसने कहा कि पिछले वर्ष उसके पिताजी गुजर गए। उसके बाद से छोटे भाई की पढ़ाई के खर्चे का बोझ उसके सिर पर आ पड़ा है। बाकी तो सब ठीक चल रहा है। तभी उन्होंने सामने देखा एक पहाड़ी लड़की जिसकी उम्र कोई नौ दस साल की थी। वह अपने छोटे भाई को कंधे पर उठाकर ऊपर चढ़ रही थी। पसीने से लथपथ लेकिन लगातार ऊपर की ओर बढ़ रही थी। जब इन दोनों मित्रों के पास से वह गुजरी तो उन्होंने सहानुभूति के स्वर में उस लड़की से कहा, बेटा, तुम्हें पसीना आ रहा है, तुम भाई के बोझ से थक गई होगी। थोड़ी देर के लिए हम तुम्हारे भाई को गोद में उठा लेते हैं, तुम्हें थोड़ा आराम मिल जाएगा। लड़की ने उन दोनों मित्रों की तरफ देखा और कहा, यह कैसी बात है अंकल, बोझ आपके लिए होगा, मेरा तो छोटा भाई है, बोझ नहीं। लड़की का जवाब सुनते ही दोनों मित्रों को एहसास हुआ कि थोड़ी देर पहले वह कैसी बातें कर रहे थे। यह लड़की अपने भाई से अपने संबंध को समझती है और जहां संबंध होता है वहां बोझ कैसे हो सकता है। उस व्यक्ति को अपने भाई के लिए अपनी गलत सोच का एहसास हो गया था। छोटी सी लड़की ने उसे समझा दिया कि भाई भाई होता है, बोझ नहीं। तो बच्चों, अब कहानी से संबंधित कुछ प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। बच्चों, आप कौन से संबंधों को बोझ नहीं मानते, क्यों? बच्चों, जिन संबंधों को आप मन से स्वीकार कर लेते हैं वह आपको बोझ क्यों नहीं लगते? बोझ और जिम्मेदारी में क्या अंतर है? बच्चों, रिश्ते को बोझ मानकर निर्वाह करने के तरीके में और रिश्ते को जिम्मेदारी मानकर निर्वाह करने के तरीके में क्या अंतर होता है?